दोस्तों आज बनाएंगे dhokla. Dhokla के लिए ले रहा हूँ मैं दो कप बेसन। बेसन को हम छानेंगे, जो भी इसमें गांठ होगा वो सारे निकल जाए। अब बनाऊंगा मैं बेसन का बैटर। पानी हम उत, उतना ही लेंगे जितना हमने बेसन लिया हुआ है। बेसन हमने दो कप लिए हैं तो दो कप से थोड़ा कम पानी डालेंगे हम। अब डालूंगा इसमें मैं दो चम्मच शुगर पाउडर, एक चम्मच डालूंगा मैं इसमें साइट्रिक एसिड, एक चम्मच डालूंगा मैं इसमें नमक स्वाद के लिए। और अब हम इसे अच्छे से घोल लेंगे चीनी को। अब हम बेसन और पानी को मिक्स करेंगे। हम ऐसा करेंगे बेसन में गांठ न बने। 10 से 12 मिनट तक बेसन को ऐसे ही घोलते रहेंगे, फेंटेंगे। इस जितना बेसन को फेंटोगे उतना ही dhokla सॉफ्ट और जालीदार बनेगा। अब डालूंगा मैं इसमें एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच हल्दी डालेंगे। तो 10-12 मिनट तो हो गए हैं हमें इसे मिक्स करते करते। आप देख सकते हैं हमारा बेसन का बैटर बहुत ही मस्त बना है dhokla का। और इसे मैं 20-25 मिनट के लिए ढक देता हूँ। मैं इसको सेट होने के लिए रख देते हैं। 20-25 मिनट हो गए हैं दोस्तों हमारे, आप देख सकते हैं। अब लूँगा मैं एक बर्तन, एक थाली लूँगा मैं। अब हम थाली में तेल को ग्रीस कर लेंगे। दोस्तों बैटर को थाली में डालेंगे, 20 से 25 मिनट तक पकाएंगे। पानी हमारा उबल चुका है। 20-25 मिनट पकाएंगे dhokla को। 25 मिनट तो हो ही गए हैं इसको, आप देख सकते हैं। एक बार चेक कर लेते हैं। आप इसमें हमारा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, इसका मतलब है कि हमारा ये अच्छे से पक चुका है। अब मैं ढोकले को काट लूँगा। Dhokla को 5-7 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक ढोकले का तड़का बना लेते हैं। मैंने तेल लिया हुआ हूँ थोड़ा सा, इसमें डालूँगा मैं सरसों के दाने और खूब सारा डालूँगा मैं इसमें कड़ी पत्ता और थोड़ी सी डालूँगा मैं इसमें हींग। इस तरह से कड़ी पत्ताओं को हम चटका लेंगे। डालूँगा इसमें आधा चम्मच नमक और डाल रहा हूँ मैं मिर्चें, 3-4 हरी मिर्चें हैं और साथ में डालूँगा मैं धनिया। एक बार हम इसमें करछी चला लेते हैं। अब डालूँगा दोस्तों इसमें मैं पानी, थोड़ा सा पानी डालूँगा मैं।
एक उबाल आने देंगे और एक चम्मच डाल रहा हूँ मैं चीनी और आधा नींबू का रस डाल रहा हूँ। लगाएंगे इसमें तड़का ढोकले में और जो तड़का लगा रखा है इसको हम पूरे ढोकले में फैला देंगे इस तरह से। अब भाई हमारा dhokla तैयार है। अब इसे मैं एक प्लेट में डालूंगा। थोड़ा सा डालूंगा मैं इसमें हर हरा धनिया और हम इसे चटनी के साथ सर्व करेंगे। अब dhokla हमारा तैयार है। एक बार इसे बनाइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। मुझे Support Karne ke liye channel ko subscribe कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।